Hello friends, welcome to my channel Make Law Easy. तो फ्रेंड्स, आज हम गिफ्ट से रिलेटेड लास्ट सेक्शन जो है TPA का, दैट इज़ सेक्शन 129, उसको डिस्कस करेंगे। इससे पहले सेक्शन 122 से लेकर 128 तक हम सेपरेट वीडियोस बना चुके हैं। इसके 122 इन मतलब जो हर सेक्शन का 122 से लेकर 128 तक आपको हर सेक्शन के लिए सेपरेट वीडियोस मिलेंगे ताकि आपकी बेटर अंडरस्टैंडिंग हो सके। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियोस पसंद आती हैं, आपको इनसे हेल्प मिलती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें और कमेंट भी करें। तो चलिए फिर बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो ये देखिए, आपको शॉर्ट में जो आपके सेक्शन 122 से लेकर 127, सॉरी इसमें 127 तक लिखा है मैंने, तो इसमें मैं आपको लिख के बता देती हूँ। जो सेक्शन आपका, सॉरी सेक्शन 128 है ना, वो बात करता है आपका यूनिवर्सल डोनी के कॉन्सेप्ट की, ठीक है ना, यूनिवर्सल डोनी की बात करता है। ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं। आज का जो सेक्शन है वो है सेक्शन 129, जो कि बात करता है saving of donations mortis causa and Muhammadan, Muhammadan law. तो इनको हम डिस्कस कर लेते हैं कि ये जो सेक्शन है वो क्या बात करता है। फाइन, तो देखिए ये क्या, क्या कहता है। Nothing in this chapter, chapter related to gifts of moveable property made in contemplation of death और shall be deemed to affect any rule of Muhammadan law. तो बेसिकली ये आपको बताता है कि ये सेक्शन आपका कौन-कौन सी कंडीशन में आपका एप्लीकेबल नहीं होगा। सेक्शन क्या, ये जो आपका गिफ्ट से रिलेटेड प्रोविजन जो है वो आपके कौन से आ, मतलब कौन सी कंडीशन में आपका एप्लीकेबल नहीं होंगे, ये सेक्शन 129 उसकी बात करता है। तो इसका एक्सप्लेनेशन क्या है। It is a provision that exclude certain types of gifts from the scope of chapter 7 of the act which deals with the transfer of property by way of gift. तो बेसिकली क्या है कि ये जो आपका प्रोविज़न है ना, ये जो आपका सेक्शन 129 है, ये आपका कुछ टाइप्स के गिफ्ट जो हैं उनको इस चैप्टर के स्कोप से, चैप्टर 7 ऑफ TPA जो है इसके स्कोप से एक्सक्लूड करता है, मतलब उसे बाहर रखता है। उसके अंडर मतलब चैप्टर 7 के जो भी सेक्शंस हैं वो आपके इस तरीके के जो गिफ्ट्स हैं उनमें एप्लीकेबल नहीं होंगे। फाइन, तो सेक्शन 129 के हिसाब से the following types of gifts are not governed by chapter 7। तो किस टाइप के गिफ्ट जो हैं वो आपके चैप्टर 7 डील नहीं करता है, उनकी बात करता है। तो कहता है gifts of moveable property made in contemplation of death, मतलब किसी भी मूवेबल प्रॉपर्टी का गिफ्ट जो कि आपका डेथ के कंटेम्पलेशन, मतलब ये मान के किया जाता है कि भाई अब डेथ होने वाली है, मैं किसी की डेथ होने वाली बोलते हैं ना, डेथ बेड पे, या कोई बोलता है ना मरणासन स्थिति पे है, मरने वाली स्थिति पे है, वो अगर कोई गिफ्ट कर रहा है किसी मूवेबल प्रॉपर्टी का, तो उसमें आपका ये सेक्शंस आपके लागू नहीं होते हैं। These are gifts that are made by a person who expects to die soon and are conditional on donor's death. तो बेसिकली मूवेबल प्रॉपर्टी का गिफ्ट जो कि आपके इन कंटेम्पलेशन ऑफ डेथ, ठीक है ना, कंटेम्पलेशन ऑफ डेथ मतलब डेथ होने वाली है ये सोच के किया जाता है डोनर के ज़रिए, तो वो आपका सेक्शन सेवन जो है ना, सेक्शन सेवन नहीं चैप्टर सेवन जो है TPA का, उसके अंडर नहीं आते हैं। तो बेसिकली ऐसे ये जो आपका लिखा है ना आपका contemplation of death, donatio mortis causa, ठीक है, मतलब डेथ बेड, डेथ बेड पे कोई पर्सन है वो अगर कोई गिफ्ट कर रहा है तो वो आपका इस सेक्शन, इस चैप्टर में आपका इंक्लूड नहीं होता है। तो बेसिकली ये गिफ्ट क्या होते हैं, ये गिफ्ट जो हैं वो ऐसे गिफ्ट होते हैं जो ऐसा पर्सन करता है जिन, अ, मतलब जिसकी ये एक्सपेक्टेड, जो ये एक्सपेक्ट कर रहा है कि भाई वो मरने वाला है जल्दी, और ये कंडीशनल होते हैं ऑन डोनर्स डेथ। कैसे होते हैं ये? कंडीशनल होते हैं ऑन डोनर्स डेथ। तो the gift takes place, takes effect only if the donor dies of the illness और danger that he or she is anticipated and the donee survives the donor. तो बेसिकली ये गिफ्ट जो है ना, ये कब इफेक्ट में आते हैं, जब या तो डोनर डाई हो जाए इलनेस की किसी बीमारी की वजह से या किसी भी डेंजर की वजह से, ठीक है ना, और डोनी सर्वाइव कर जाए डोनर को, मतलब डोनर उस समय, जो डोनी है ना जिसको गिफ्ट देना है वो सर्वाइव, वो उस समय सर्वाइव करता हो। The donor can revoke the gift at any time before his or her death and the gift does not require any registration or delivery. तो बेसिकली ये जो आपका गिफ्ट होता है, इस तरीके का जो गिफ्ट होता है ना, जो आपका डोनर आपका अपनी मरने से पहले वाली स्थिति में करता है, वो अपने मरने से पहले कभी भी इस गिफ्ट को क्या करता है, कर सकता है, रिवोक कर सकता है। अपने डेथ होने से पहले कभी भी इस गिफ्ट को रिवोक कर सकता है। रिवोक मतलब वो इससे मुकर सकता है, इसको आ, मतलब गिफ्ट को वापस ले सकता है अपने मरने से पहले। और इस तरीके के गिफ्ट के लिए किसी भी तरीके की रजिस्ट्री या डिलीवरी ऑफ पोजेशन की ज़रूरत नहीं होती है। फाइन। दूसरा क्या है, दूसरा है आपका gift governed by Muhammadan law. Gift governed by Muhammadan law मतलब जो Muhammadan law में जो गिफ्ट्स होते हैं वो भी आपका इस इस चैप्टर के आ, जो प्रोविजन है वो उनमें आपका एप्लीकेबल नहीं होते। These are the gifts that are made by a person who follow the Islamic faith and are subject to the rules and principles of Muhammadan law. तो ये किस तरीके के गिफ्ट हैं जो कि ऐसे पर्सन के द्वारा किया जाए जो कि इस्लामिक फेथ, मतलब जो कि बोलते हैं जिसका इस्लाम में विश्वास हो, और ये आपका Muhammadan law के सब्जेक्ट होते हैं। इसके, इसके, इसमें आपका जो, जो भी Muhammadan, Muhammadan law के रूल्स और प्रिंसिपल्स होते हैं ना, वो आपका एप्लीकेबल होते हैं। Muhammadan law allows a person to make a gift of any property, ठीक है ना। जो और Muhammadan law क्या करता है, Muhammadan law ने किसी भी पर्सन को कोई भी प्रॉपर्टी, चाहे वो मूवेबल है चाहे वो आपकी इमूवेबल है, उसको गिफ्ट करने के लिए अलाउ करता है बिना किसी रजिस्ट्रेशन या बिना delivery of possession, as long as the donor declares his or his his or her intention to make the gift and the donee accepts it. तो बेसिकली Muhammadan law जो है उसमें गिफ्ट अगर किया जाता है किसी प्रॉपर्टी का, चाहे मूवेबल है चाहे इमूवेबल है, उसमें रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन और डिलीवरी ऑफ पोजेशन की ज़रूरत नहीं होती। सिर्फ किस चीज़ की ज़रूरत है कि डोनर जो है वो अपनी इंटेंशन बताता है गिफ्ट करने की और डोनी उसको एक्सेप्ट करता है। जबकि ये जो आपका TPA में जो गिफ्ट से रिलेटेड प्रोविज़न है ना, उसमें आपका इमूवेबल प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन ज़रूरी है और जो मूवेबल प्रॉपर्टी है उनका दोनों ही तरीके से हो सकता है, रजिस्ट्रेशन के ज़रिए भी और आपका डिलीवरी ऑफ पोजेशन के ज़रिए भी। Fine. This means that donation mortis causa and gifts made by Muslims are not governed by TPA, but they but by their own respective laws. तो ये आपको बोलते हैं ना donations mortis causa, मतलब जो डेथ बेड पे जो गिफ्ट किया जाता है और मुस्लिम्स के ज़रिए जो गिफ्ट किया जाता है, जो मुस-, हम इस्लामिक लॉज को फॉलो करते हैं, ठीक है ना, उनके वो आपके TPA के अंडर आपका गवर्न नहीं होते हैं, वो उनके जो रिस्पेक्टिव लॉज हैं उसी के अंडर गवर्न होते हैं। जो TPA only applies to gift of immovable property and gifts of movable property made by non Muslims without any condition of death. तो आपका जो TPA है ना, TPA आपका मूवेबल इमूवेबल प्रॉपर्टी जो होती है उसके गिफ्ट से रिलेटेड आपके, अ, लॉ वो मतलब, अ, प्रोविजंस बताता है जो कि नॉन मुस्लिम्स आपका फॉलो करते हैं और इसमें कोई भी डेथ कंडीशन आपकी नहीं होती है। Therefore, Section 129 of the TPA आपका implies that if a person wants to make a valid gift of immovable property or movable property not made in contemplation of death, he or she has to follow the requirement of chapter 7, which includes these things. तो इसका मतलब Section 129 क्या कहता है कि TPA किस पे आपका एप्लीकेबल होता है? TPA किसी भी तरीके के इमूवेबल और मूवेबल प्रॉपर्टी, ठीक है, इमूवेबल और मूवेबल प्रॉपर्टी के गिफ्ट, अ, गिफ्ट पे आपका एप्लीकेबल होगा, जो कि आपका डेथ के कंटेम्पलेशन, मतलब डेथ की, अ, कोई अगर पर्सन डेथ बेड पे है ना, उसके ज़रिए नहीं किया जा रहा है, या, या एक, ये एक्सपेक्ट करके नहीं किया जा रहा है कि भाई मेरी डेथ होने वाली जल्दी, फाइन, और या Muhammadan जो लॉज हैं उनसे उन मतलब ये, अ, जो आपके नॉन मुस्लिम्स हैं, ठीक है ना, नॉन मुस्लिम्स के ज़रिए आपका गिफ्ट किया जा रहा है अगर, तब आपके चैप्टर 7 के जो भी प्रोविजन है वो आपका उसमें एप्लीकेबल होंगे। इसमें आपको ध्यान रखना है कि जो गिफ्ट है किस पे एप्लीकेबल होगा, ये, ये जो चैप्टर 7 के जो भी आपके प्रोविजन है वो आपका एप्लीकेबल होगा अगर आपका गिफ्ट वॉलंटरी और बिना कंसिडरेशन के किया जा रहा है, फाइन। और अगर आपका जो ट्रांसफ़र है ना वो आपका तभी इफेक्ट में आएगा अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी का रजिस्टर्ड इंस्ट्रूमेंट के ज़रिए होगा, और आपका बोलते नहीं दो विटनेस के ज़रिए अटेस्टेड भी होना चाहिए वो, और आपका जो मूवेबल प्रॉपर्टी है उसका रजिस्ट्रेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स के ज़रिए भी हो सकता है और साथ ही साथ में डिलीवरी ऑफ पोजेशन के ज़रिए भी हो सकता है, ठीक है ना। फिर थर्ड कंडीशन क्या है कि टी-, अ, आपका जो ट्रांसफ़र है ना या गिफ्ट है वो आपका एक्सेप्टेड बाय और ऑन बिहाफ ऑफ डोनी, मतलब गिफ्ट की एक्सेप्टेंस भी बहुत ज़रूरी है डोनर के लाइफ टाइम के अंदर। मतलब डोनर की अगर एक बार डेथ हो जाती है फिर अगर डोनी आपका गिफ्ट एक्सेप्ट करता है तो वो भी आपका वैलिड नहीं होगा।
तो ये हमारा हो गया Section 129 और इसी के साथ हमारा गिफ्ट से रिलेटेड आपके जो भी प्रोविजन है 122 से लेकर 129 तक वो कंप्लीट हो गए। आई आई होप कि आपको ये सारे प्रोविजन समझ में आ गए होंगे बेयर एक्ट की हेल्प से भी और प्रॉपर एक्सप्लेनेशन के ज़रिए। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियोस पसंद आते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.